ईमली दर्शकों को स्क्रीन से जोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। ईमली का जाना मालिनी और अनु के लिए खुशी का समय लेकर आता है। हालांकि यह खुशी ज्यादा देर तक नहीं टिकती क्योंकि जल्द ही ईमली त्रिपाठी के घर लौट आती है और इस बार उसकी वापसी त्रिपाठी हाउस की गहराई को हिला देती है क्योंकि वह अपने साथ पुलिस लेकर आई थी। कहानी में ट्विस्ट यह है कि ईमली के पास आखिरकार आदित्य की हत्या के मामले में मालिनी के खिलाफ पुख्ता सबूत हैं, जिसके लिए सत्यकाम को हाल ही में गिरफ्तार किया गया था। ईमली ने सबूतों के साथ कड़वे सच को उजागर करने के साथ ही मालिनी को गिरफ्तार कर लिया। एविल मॉमी अनु अपनी बेटी को लेने की हिम्मत न करने के लिए पुलिस पर चिल्लाती रहती है, लेकिन सब बेकार हो जाता है। ईमली का अंतिम आक्रमण काफी प्रभावी होता है, लेकिन क्या मालिनी आसानी से अपनी हार स्वीकार कर पाएगी? तो ईमली के खिलाफ मालिनी का नया गंदा खेल क्या होगा? आदित्य को ईमली के खिलाफ एक चौंकाने वाला कदम उठाते हुए देखेगा। ईमली ने त्रिपाठी हाउस से अपना अंतिम निकास चिन्हित किया। हालांकि वह आदित्य की हत्या के मामले में मालिनी के खिलाफ मजबूत सबूत के साथ वापस लौटती है। जैसे ही पुलिस त्रिपाठी के घर में प्रवेश करती है और मालिनी को सत्यकाम के साथ साजिश रचने के आरोप में गिरफ्तार करती है। ईमली ने मालिनी को इसलिए गिरफ्तार करवाया क्योंकि उसके पास वीडियो सबूत है और यह तब होता है जब उसका प्रमुख कदम पीछे हट जाता है, क्योंकि जैसे ही वह आदित्य को सबूत सौंपती है वह वीडियो हटा देता है। आदित्य ईमली का नहीं बल्कि मालिनी का चौंकाने वाला समर्थन करता है और यही बात ईमली के पैरों तले की जमीन को हिला देती है। और कहानी में ट्विस्ट यह है कि मालिनी आदित्य के बच्चे के साथ गर्भवती है और यही कारण है कि आदित्य ने सबूत हटा दिया। फिर भी क्या आदित्य मालिनी को लंबे समय तक बचा पाएगा जब ईमली ने हार नहीं मानने का फैसला किया है?